तो चलिए मैं आज बात कर रहा हूँ acemiz plus syrup के बारे में। acemiz syrup जो है ये बच्चों के लिए है। तो इसका क्या काम है उसको जानने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें क्या मिला हुआ है, यानी कि क्या मिला करके बनाया हुआ है। तो इसमें मिला हुआ है एसोक्लोफेनाक एंड पारासीटामोल। तो चूँकि आप सभी जानते हैं कि पारासीटामोल किस काम में आती है, तो पारासीटामोल का काम है बुखार को उतारना, यानी कि बुखार को ठीक करना। तो इसमें पारासीटामोल मिक्स है, इसका मतलब क्लियर हो गया कि यह बुखार का syrup है बच्चों के लिए। जैसे मान लिया जाए आपका बच्चा दो साल का है तो उसे पाँच एम एल सुबह दोपहर शाम आप दे सकते हैं बुखार उतारने के लिए। आपका बच्चा एक साल का है तो आप चार एम एल सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। आपका बच्चा आठ महीना का है तो आप ढाई एम एल दे सकते हैं सुबह दोपहर शाम। तो इस टाइप का ये बुखार उतारने का केवल काम करती है और बुखार को पूरा जड़ से सही करना है, समाप्त करना है तो आपको इसके साथ एंटीबायोटिक वगैरह देना पड़ेगा। तो acemiz plus जो syrup है ये एक जेनरिक syrup है जिसका डिस्काउंट काफ़ी है और इसका एम आर पी जो है सिक्सटी फाइव रुपीज़ है। तो आपको क्लियर हो गया कि ये syrup किस चीज़ का है। अब हम लोग जानते हैं कि ये कब कब काम आती है और किस पोजीशन में इसको देना चाहिए। जैसे मान लीजिए किसी को फीवर है तो उसमें तो दे ही सकते हैं। मान लीजिए किसी बच्चा को चोट आ गया कहीं पे, सर फट गया या फिर ऐसे भी चोट आ गया, सर नहीं फटा है, दर्द हो गया है, तो उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल हो सकता है। चूँकि यह एक एनाल्जेसिक syrup है, यानी कि एनाल्जेसिक का मतलब होता है दर्द, तो पारासीटामोल है इसमें, तो दर्द को भी आराम पहुंचाएगा, प्लस यदि बुखार आ रहा है दर्द की वजह से तो उसको भी उतारने का काम करेगा। तो ये syrup दर्द और बुखार दोनों का है। और कंपनी की ना बात करें तो ये लुपिन कंपनी के है, जो कि बहुत अच्छा कंपनी है, बहुत सारा इसका मार्केट में प्रोडक्ट है, अनलिमिटेड प्रोडक्ट है, जो भी प्रोडक्ट बनाती है बहुत ही अच्छा बनाती है। और इसका नाम एक बार फिर से आप याद रखें, मैं दोहराना चाहूँगा, इसका नाम है acemiz plus syrup, रजिस्टर्ड है, जिसमें भी आर का ऊपर देखे होंगे गोला से छोटा सा दिया हुआ है, आर लिखा हुआ है, यानी कि रजिस्टर्ड है। इस नाम से कोई नहीं बना सकता है, ये ओनली acemiz Lupin ही बना सकता है। तो ये syrup काफ़ी अच्छा है, आप एक बार ट्राई कर सकते हैं। एम आर पी की बात करें तो सिक्सटी फाइव रुपीज़ है, लेकिन डिस्काउंट यदि आपको दुकानदार करता है तो आपको लगभग बीस बाईस रुपये में आपको इजी मिल जाएगा मेडिकल स्टोर में, लेकिन दुकानदार पर निर्भर करता है कि वो डिस्काउंट करते हैं या नहीं करते हैं। वैसे तो बहुत अच्छा syrup है ही, इसके साथ बहुत सारा ऐसा है पारासीटामोल syrup जो बुखार उतारने का काम करती है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे इजाज़त दें। नमस्कार।